आज हम बनाने जा रहें मज़ेदार बैसन का हल्वा यह एक कब हमने बैसन लिया है आदा कब हमने घी लिया है और यह मिल्क पोडर है तकरीबन 4-5 चंचे और यह आदा का भी चीनी है यह बदाम पिष्टे हैं इसको हमें क्रेश करना है और इसका मज़ेदार हम हल्वा बनाना आपको शिका रहे हैं दिखाते हैं कैसे बनता है मज़ेदार बैसन का हल्वा घी गरम हो गया ही तो इसमें हम बैसन को एड़ करतेंग करना है हल्की आच पे खुश्पू आने लग जाए बैसन के अंदर से तो बैसन रेडी हो जाएगा 10-15 मिंट लगेंगे इसको भूनने में तक जो भी है वह नजनी आएगा जब भून जाएगा तो फिल नजर आएगा तो इसको हम भूनते हैं तकरीबन 10-15 मिंट दिखाते ह हमें आपको मज़ेदार खल्वा बनना सिका रहे हैं पेसन का खल्की आच को भूने से यह देखें लाइड गॉल्डन कलर आगया है तकरीब अब इसमें हम जो मिल्क पोडर है वह एट कर देंगे और इलाइची पोडर भी किसी इलाइची भी हम इसमें एट कर देंगे कि मिक्स करना है मिल्क पोडर भालकी पच्छी करें और इस देखें नजर आ रहा है अगया है अच्या सा इसमें गॉल्डन कलर आ गया है अच्छी तरह बेसन को भूनेंगे तो मुज़दार खल्वा रेडी होगा अब इसमें पिसी वी लाईची अमेट कर देंगे तकरीबन आदी चंची, अब इसको मेक्स करेंगे, इलाइची से अच्छी खुज़ू आती है, आप दरना चाहिए तो दर सकते हैं, अब इसमें हम चीनी एड़ कर देंगे, चीनी बढून के बाद इसको छीटब मिक्स करेंगे, चीनी कालने के बाद इसको छीटब दे सकते हैं, फलकियास पर चलातोतों हैं, पांच मिल तर दोटरी इसमें घुल जाए तोड़ी मुँ मेड़ी आए करें पाँद दोफानी एड़ करें करेंगे हम आदे गिलास से थोड़ा से जादा जालें इसमें इस तरह उसको चलाएं अच्छी तरह बेशन को पर होता है कि केपना पानी बेशन ने जालेगा कि देखें बेशन का हलवा रेडी हो गया है भगोने को इसमें चोड़ आए बेशन के लिन हो गया है अब बादाम पिछते इसमें एड़ कर देंगे हम मज़ेदार बेशन का हलवा रेडी है मेरे स्टैल में ज़रूर बनाईएगा और कमेंट्स में मुझे बताईएगा कि आप लोगों कैसा लगा बेशन का हलवा बेशन का हलवा और सबस्क्राइब करिएगा बेल आइकम बजाएगा अब पहले आपके पास मेरी वीडियो है कि यह आपकी महबद होती है सब्सक्राइब करना और दुआ में मुझे याद रखिएगा अपना ख्याल लगएगा अलाफिस